नमस्कार दोस्तों, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले VCT versus NSW के बीच होने वाले मैच के बारे में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मैच के डिटेल्स के बारे में, पिच रिपोर्ट के बारे में, आ, कुछ आ, दो मैं आपको कुछ रिकॉर्ड बना बताने वाला हूँ इस मैच से रिलेटेड है दोस्तों। उसके बाद मैं आपको दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन भी दिखा सकता हूँ और आखिर उसके बाद मैं आपको कुछ प्लेयरों के स्टैट्स दिखाऊंगा जिससे आपको अच्छी खासी अपनी एक विनिंग टीम बनाने में आसानी हो जाएगी, हेल्प हो जाएगी, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो या फिर कोई दूसरा ऐप हो। और आखिर में ऑफकोर्स मैं आपको ड्रीम इलेवन की तीन विनिंग टीम्स भी दिखाऊंगा जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करने से पहले फिर से एक बार रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर ज़रूर इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं मैच के डिटेल से। दोस्तों सीरीज़ का नाम है ऑस्ट्रेलिया वनडे कप और इस सीरीज़ का ये छठा मैच है दोस्तों, छठवां, और मैच है विक्टोरिया यानी VCT versus New South Wales यानी NSW के बीच। वेन्यू की अगर बात कर ले तो, तो मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड है दोस्तों वेन्यू। वही डेट और टाइमिंग की अगर बात करते हैं तो ट्वेल्थ ऑफ नवंबर यानी कल ये सुबह नौ बजकर पाँच मिनट को मैच होने वाला है। अब बात करेंगे पिच रिपोर्ट की, तो पिच रिपोर्ट के अनुसार ये जो पिच है वो हमेशा से बल्लेबाजी के लिए फ्रेंडली रहा है, बैटिंग फ्रेंडली रहा है दोस्तों, और एक्सपेक्ट ये भी किया जा रहा है कि इस बार भी बैटिंग फ्रेंडली ही हो। हालांकि यहाँ पे मिडल ओवर्स में पेसर्स काफ़ी मतलब थोड़ा इफेक्टिव साबित हो सकते हैं और स्पिनर का भी यहाँ पे रोल अच्छा हो सकता है, जिसकी वजह से स्कोर का यहाँ पे कहना थोड़ा मुश्किल है। तो दोस्तों मैं दो ऐसे रिकॉर्ड बताने वाला आपको जिससे आपको और भी मदद मिल सकती है अपनी टीम बनाने में। तो चलिए दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे जो स्टेडियम है इसका फर्स्ट इनिंग का एवरेज टोटल है 230 रन। जी हाँ दोस्तों, फर्स्ट इनिंग का एवरेज टोटल 230 ही है। और इसके बाद में और एक रिकॉर्ड दिखाता हूँ आपको, रिकॉर्ड चेसिंग टीम। जी हाँ दोस्तों, जिस टीम ने अब तक इस the team batting second doesn't enjoy the doesn't enjoy good record here, they have winning percentage is forty forty on this track. Forty यानी फोर्टी परसेंट है दोस्तों, यानी देख सकते हैं जो भी टॉप पहले बैटिंग करता है उस, उनके जीतने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। तो जो भी टॉस जीतेगा ऑफकोर्स पहले बल्लेबाजी कर सकता है। चलिए दोस्तों दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमको वीसीटी यानी विक्टोरिया की प्रोबेबल इलेवन देख लेनी है, वो कुछ इस तरह से रह सकती है।
Marcus Harris, James S, Peter Handscomb, Nick Maddinson, Matthew Short, Sam Harper, James Pattinson, Will Sutherland, Mitchell Perry, Scott Boland, John Holland और विल पार्कर। इस तरह से हो सकती है विक्टोरिया की प्रोबेबल इलेवन, वीसीटी की प्रोबेबल इलेवन या फिर आप इसे प्रेडिक्टेड इलेवन या फिर प्लेइंग इलेवन भी कह सकते हैं। चलिए देखते देख लेते हैं न्यू साउथ वेल्स की प्रोबेबल इलेवन किस तरह से रह सकती है, तो वो कुछ इस तरह से रह सकती है। Daniel Hughes, Matthew G, Jason S, K Peterson, Jack Edwards, L Heron, Sean Abbott, Peter Nevill, Trent C, Nathan Lyon Lyon, Liam H. इस तरह से रह सकती है एन एस डब्ल्यू यानी न्यू साउथ वेल्स की प्रोबेबल इलेवन या फिर आप इसे प्रेडिक्टेड इलेवन या फिर प्लेइंग इलेवन भी कह सकते हैं। अब इसके बाद मैं आपको कुछ प्लेयरों के ऐसे स्टार्ट्स दिखाने वाला हूँ जिससे कि आपको अपनी खुद की विनिंग टीम बनाने में आसानी हो जाएगी, हेल्प हो जाएगी, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो या फिर कोई दूसरा ऐप हो। इसे हम हॉट पिक्स या टॉप पिक्स भी कह सकते हैं। तो सबसे पहले हमारे हॉट पिक्स है दोस्तों निक मैडिनसन। जी हाँ दोस्तों, he has smashed 2695 run in 83 matches list A career. जी हाँ दोस्तों, इन्होंने अपने लिस्ट ए करियर के करियर में तिरासी मैचेस में दो हज़ार छः सौ पचानवे रन बनाए, यानी काफ़ी ज़्यादा वो रन बना चुके हैं दोस्तों। तो ये काफ़ी अच्छे प्लेयर है और इस, इसीलिए हमने इनको रखा है हॉट पिक्स में। अगले जो हमारे है हॉट पिक्स वो है पीटर हैंड्सकॉम। जी हाँ दोस्तों, ये एक कीपर है, आपको पता ही होगा। इनका भी रिकॉर्ड अगर देख लेते हैं तो he has marked four six hundred and thirty two run in twenty two matches in ODI career. जी हाँ दोस्तों, इनके भी ओडीआई करियर की अगर बात करें तो बाईस ही मैचेस के लिए लेकिन छः सौ बत्तीस रन वो अब तक बना चुके, जो कि काफ़ी अच्छे माने जा सकते हैं, काफ़ी बढ़िया माने जा सकते हैं। तीसरे जो हमारे हॉट पिक्स है वो मॉजिक हेनरिक्स है। जी हाँ दोस्तों, इनके बारे में ज़्यादा कुछ बोलने की ज़रूरत तो नहीं है, काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है, काफ़ी ज़बरदस्त ऑलराउंडर है दोस्तों। और उनके भी अभी बात कर लेते हैं तो he has scored 117 run and take eight wickets in only 16 matches ODI career so far. इनके ओडीआई करियर की अगर बात कर लेते तो इनको सिर्फ और सिर्फ खेलने को खेलने का मौका मिला है, वो भी कितने मैचेस, सोलह मैचेस खेलने का मौका मिला है इनको, जिसमें उनके 117 रन है और 8 विकेट है। ये भी अच्छा रिकॉर्ड माना जा सकता है दोस्तों। और आखिर के जो हमारे जो हॉट पिक्स है ये सबसे बेहतरीन मुझे लगे हैं दोस्तों। फिर से इनके बारे में बता देता हूँ कि ये है सीन एबॉट। जी हाँ दोस्तों, he has smash 671 run and pick 108 wickets in only 67 matches of list A career. जी हाँ दोस्तों, इन सीन एबॉट ने अब तक सिर्फ और सिर्फ लिस्ट ए की सड़सठ मैचेस के लिए, जिसमें उन्होंने 671 रन तो बनाई है, ये तो का मतलब अच्छा ही है, लेकिन इसके बाद अगर बात करें तो 108 विकेट लिए दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, ये सबसे बढ़िया उनका मतलब आ, मुझे लगा कि 108 विकेट भी है और 671 रन भी है। तो इस तरह से ये कुछ हॉट पिक्स मैंने दिखा दिए। इसके बाद हम चलते हैं ड्रीम इलेवन के ऐप पे और हमें देखनी है ड्रीम इलेवन की तीन विनिंग टीम्स, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग आप ज़रूर जीत सकते हैं। इसके लिए हमें जाना पड़ेगा ड्रीम इलेवन के ऐप पे। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं हम ड्रीम इलेवन के ऐप जैसे कि आप देख पा रहे हैं हम ड्रीम इलेवन के ऐप पे आ चुके हैं और हमें अभी उस मैच पर जाना है। जैसे कि ये पहला ही मैच है दोस्तों, मैं आपको ज़रूर दिखा दूंगा एक बार। VCT versus NSW के बीच मैच है और ये वो मैच है, हाईलाइट करके दिखा दिया है मैंने। दस घंटे और चौबीस मिनट में ये मैच है। तो चलिए दोस्तों, इस टीम पर अभी हमें इस मैच पर अभी क्लिक कर लेनी है। और अगर आपने यहाँ पे क्रिएट कोई टीम नहीं बनाई तो आपको क्रिएट टीम करनी है, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम्स बना के रख चुका हूँ, जिसे मैं माई टीम पर जाके एक एक करके टीम आपको एडिट करके दिखाऊंगा। तीन टीम्स और एक एक करके एडिट करके दिखाऊंगा किस किस को लेना है किसको नहीं लेना है, और आखिर में ऑफकोर्स आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन भी बताऊंगा। तो चलिए माई टीम पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा, ये मैच इन दोनों टीमों की पहली मैच है, तो ज़्यादा रिस्क मत लीजिएगा, ज़्यादा पैसे मत लगाइएगा, क्योंकि काफ़ी रिस्की मैच रहेगा। कौन चलेगा कौन नहीं चलेगा, कौन प्लेइंग इलेवन में रहेगा कोई कौन नहीं रहेगा, ये थोड़ा कहना मुश्किल है। हालांकि हमने इंटरनेट से काफ़ी सर्च करके ये वीडियो बनाया है, लेकिन फिर भी मैं आपको सेफ गेम खेलने की एक सलाह देता हूँ। तो चलिए देख लेते हैं तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स। तो सबसे पहले हम कीपिंग पर आ चुके हैं, तो मैं यहाँ पे कोई रिस्क नहीं लेने वाला हूँ। हैंड्स कोम्स को ले लिया है मैंने, काफ़ी ज़बरदस्त स्टैट्स हमने देखे, अच्छे खासे प्लेयर है दोस्तों, तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चलिए बैटिंग पर जाते हैं। तो बैटिंग में हमने एम हैरिस को लिया है और इसके बाद एन मैडिनसन को लिया है। ये भी दोनों के दोनों काफ़ी अच्छी बैटिंग कर सकते हैं और काफ़ी अच्छी स्ट्राइक रेट से बैटिंग कर सकते हैं। उसके बाद हमने डी ह्यूज को लिया है और जे एडवर्ड्स को लिया है। ये भी काफ़ी अच्छे बैट्समैन है दोस्तों और इनके लिस्ट करियर में अच्छे खेलते हैं ये भी। तो चलिए दोस्तों चलते हैं ऑलराउंडर पर। तो ऑलराउंडर्स में हमने यहाँ पे ऑफकोर्स मॉजिक हेनरिक्स को लिया है, उसके बाद हमने यहाँ पे एम शॉर्ट को लिया है और सीन अबॉट को लिया है। इन दोनों के भी हमने स्टैट्स देखे, काफ़ी बढ़िया है। सीन अबॉट के तो काफ़ी ज़बरदस्त स्टैट्स है दोस्तों, तो ज़रूर काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, तो इनको हम कहीं भी नहीं छोड़ने वाले। चलिए गेंदबाजी पर चलते तो मैंने जे पैटिनसन, जी हाँ दोस्तों हमने कई बार देखा है ऑस्ट्रेलिया के टीम में इनको खेलते हुए, तो काफ़ी अनुभवी है, तो इनको भी हम इस टीम में ज़रूर शामिल करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे नेथन लियोन, जी हाँ दोस्तों ये भी काफ़ी क्रिकेट खेल चुके हैं ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट के लिए, तो इनको भी हमने लिया है और एस बोलैंड को भी इस टीम में हमने शामिल किया है। तो चलिए दोस्तों एक बार कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कैप्टन बनाया दोस्तों मॉजिक हेनरिक्स को। जी हाँ दोस्तों मैं सबसे पहले सेफ गेम खेलना चाहूँगा क्योंकि उनतालीस परसेंट से ज़्यादा लोगों ने इनको कैप्टन किया है, तो मैं अब फिलहाल इन्हीं के साथ जाना चाहूँगा और हेनरिक्स को यहाँ पे मैं अपना कैप्टन बनाऊँगा पहली टीम में। वही अगर वाइस कैप्टन की अगर बात कर लेते तो मैंने हैंड्सकॉम को वाइस कैप्टन बनाया, कीपर है दोस्तों, तो इसलिए मैंने इनको वाइस कैप्टन बनाया। टीम प्रीव्यू करा देता हूँ, फिर से एक बार ज़रूर कहूँगा ज़्यादा रिस्क मत लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि कल का पहला मैच है इन दोनों के बीच। उसके बाद अगर बात कर लेते हैं कीपिंग में हमारे पास है हैंड्सकॉम है, हमने इस टीम में चार बैट्समैन को लिया है, यहाँ पे एच हैरिस को लिया है, एम आपकी जगह एम हैरिस को लिया है, एन मैडिनसन को लिया है, जे एडवर्ड्स को लिया है और डी ह्यूज ह्यूज को लिया है। उसके बाद हमारे पास तीन ऑलराउंडर भी है दोस्तों, वो तीन ऑलराउंडर कुछ इस तरह से रहेंगे, एम शॉर्ट, मॉजिक हेनरिक्स और सीन एबॉट इस तरह से रहेंगे। उसके बाद हमारे पास तीन गेंदबाज इस तरह से है, एस बॉलैंड, जे पैटिनसन और नेथन लियन। तो कुल मिला के अगर देखा जाए तो काफ़ी बढ़िया टीम है, लेकिन इसमें प्लेइंग इलेवन में कौन-कौन शामिल होगा ये कल ही पता चलेगा। तो मैं आज कुछ भी नहीं बताऊंगा दोस्तों आपको कौन सी टीम किस लीग के लिए खेलना पड़ेगा, तो ज़रूर आप अपनी राय से ये टीम ग्रैंड लीग के लिए लगानी है या स्मॉल लीग के लिए लगानी है, आप पर डिसाइड कीजिएगा दोस्तों। लेकिन काफ़ी अच्छी टीम है, ज़रूर कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन स्मॉल लीग के लिए भी ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। चलिए दोस्तों इस टीम को क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं। दूसरी टीम को आपको मैं एडिट करके दिखाने वाला हूँ। दूसरी टीम में भी हमने हैंड्सकॉम को ही रखा है दोस्तों। कीपिंग में मैं किसी भी टीम में चेंज नहीं करने वाला हूँ, तो हैंड्सकॉम के साथ ही जाने वाला हूँ। वही चलते हैं बैटिंग पर। तो पिछले टीम में हमने चार बल्लेबाजों को लिया था, लेकिन अगर आप इस टीम में मैंने तीन ही बल्लेबाजों को लिया, क्योंकि देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे ज़्यादा हम प्लेयर जो है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में ही खेल रहे हैं दोस्तों, जैसे कि यहाँ पे एरन फिंच है, डेविड वार्नर है या फिर स्टीव स्मिथ है, ये सभी player T twenty world cup में खेल रहे हैं, तो इनका खेलने का चांसेस तो नहीं है, इसीलिए हमारे पास ज़्यादा ऑप्शंस ही नहीं है बैटिंग में, तो इसीलिए यहाँ पे मैंने तीन ही बल्लेबाजों को लिया है। एन मैडनसन को लिया है फिर से, उसके बाद यहाँ पे के पीटरसन को चूज़ किया है, पिछले टीम में नहीं थे हमारे पास, और आखिर में हमारे पास है फिर से डी ह्यूज। तो इस तरह से यहाँ पे चेंज कर लिया है दोस्तों। उसके बाद चलते ऑलराउंडर्स पर, तो पिछले टीम में मेरे पास तीन ही ऑलराउंडर थे, इस टीम में मैंने चार ऑलराउंडर्स को लिया है। उसमें से देख सकते हैं यहाँ पे भी मैक्सवेल खेल रहे हैं दोस्तों, Maxwell T twenty world cup में खेल रहे हैं, तो ये मैक्सवेल भी यहाँ पे नहीं आ सकते। तो अब बात कर लेते हैं, मोजिक हेनरिक्स को हमने लिया है यहाँ पे, यहाँ पे डब्लू सुंदरलैंड को हमने लिया है, पिछले टीम में इनको भी नहीं लिया था, और सीन एबॉट को वापस लिया है दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हो, और डावरिश को भी यहाँ पे लिया है, पिछले टीम में इनको भी शायद हमने नहीं लिया था। तो इस तरह से ये भी काफ़ी बढ़िया टीम बन रही है दोस्तों। चलिए तीन गेंदबाज भी अभी देख लेने, तो इसमें यहाँ पे पैटिंसन और नेथन लियन को वापस लिया है, लेकिन जो तीसरे गेंदबाज है यहाँ पे एस बॉलैंड को लिया है मैंने। तो काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों, ज़रूर आपको कह सकता हूँ कि अगर आप चाहे तो ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं या फिर स्मॉल लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे और देख लेंगे कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कैप्टन बनाया दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं सीन एबॉट को। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि मैंने स्टैट्स में बताया था, सिर्फ सड़सठ मैचेस खेले और उसमें भी छः सौ इकहत्तर रन और एक सौ आठ विकेट ले चुके, यानी काफ़ी ज़बरदस्त ऑलराउंडर है दोस्तों। ज़रूर आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छे खासे फायदे दे सकते हैं। बी डाउरिश को मैंने वाइस कैप्टन बनाया, काफ़ी बढ़िया प्लेयर है दोस्तों और काफ़ी अच्छे क्रिकेटर और अच्छी खासी बैटिंग और बॉलिंग कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। चलिए टीम प्रीव्यू एक बार करा देता हूँ। जैसे कि देख पा रहे हैं आपके हमारे पास यहाँ पे हैंड्सकॉम है कीपिंग में, तीन ही बल्लेबाजों को मैंने यहाँ पे शामिल किया है, एन मैडेनसन, के पीटरसन और डी यूज। उसके बाद मैंने लिए चार ऑलराउंडर्स, मॉजिक हेनरिक्स, सीन अबॉट, डाउरिश और सुंदरलैंड। तो इस तरह से चार मेरे पास जो है ऑलराउंडर्स है और तीन गेंदबाजों को मैंने यहाँ पे जो लिए हैं वो इस पर इस तरह से एस बॉलैंड, जे पैटिंसन और नाथन लियन। तो काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों, अगर आप चाहे तो इसे ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं और आप चाहे तो इसे स्मॉल लीग के लिए भी ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। चलिए दोस्तों बैट कर लेते हैं ग्रैंड लीग के लिए और स्मॉल लीग के लिए, दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। और अब बात करते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की। तो मैंने इस टीम का कैप्टन सीन अवार्ड को बनाया, जैसे कि हमने स्टार्ट्स में देखा था सड़सठ मैचेस खेले और उसमें उन्होंने छः सौ इकहत्तर रन और एक सौ आठ विकेट लिए, यानी काफ़ी ज़बरदस्त ऑलराउंडर है दोस्तों। तो ज़रूर आपको फ़ायदा हो सकता है, ये डबल पॉइंट देंगे बैटिंग और बॉलिंग में, तो इसलिए जैसे मैंने इनको कैप्टन बनाया और काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है दोस्तों और अच्छी खासी बैटिंग और बॉलिंग कर सकते हैं, तो इसीलिए कैप्टन बनाया। वही अगर वाइस कैप्टन की बात करें तो बी डाउरिश को वाइस कैप्टन बनाया, ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है दोस्तों और ये भी काफ़ी अच्छी बॉलिंग और बैटिंग कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं एज अ वाइस कैप्टन। तो काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है, फिर से कहूँगा इसे ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं दोस्तों।
हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करें। चलिए दोस्तों इस टीम को क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम आपको मैं एडिट करके दिखाने वाला हूँ। फिर से मैंने यहाँ पे हंसकॉम को लिया है दोस्तों, लेकिन बैटिंग पर चलते हैं तो यहाँ पर बैटिंग में मैंने चार बल्लेबाजों को लिया है, एच एम हैरिस को लिया है, उसके बाद एन मैडिनसन को लिया है, डी ह्यूज को लिया है, जे एडवर्ड्स को लिया है। तो इस तरह से चार बल्लेबाज है मेरे पास। पिछले टीम में हमने नहीं लिए थे चार बल्लेबाज। अगर गेंदबाज माफ कीजिएगा ऑलराउंडर की बात कर लेते तो यहाँ पे मेरे पास तीन ही ऑलराउंडर है, मॉजिक हेनरिक्स को लिया है, सीन एबॉट को लिया है और तीसरे जो है बी डाउरिश को लिया है। तो इस तरह से ये तीन बल गेंद ऑलराउंडर हमने ले लिए। और गेंदबाजी की अगर बात करें तो पैटिंसन को वापस लिया, नेथन लियन को लिया और तीसरे जो गेंदबाज है यहाँ पे जे हैचर को लिया है। तो ये भी काफ़ी अच्छी गेंदबाज है दोस्तों और अच्छी खासी गेंदबाजी ज़रूर कर सकते हैं। तो तो कुल मिला के काफ़ी अच्छी टीम बन चुकी है दोस्तों। कंटिन्यू पर क्लिक कर कर देख लेंगे कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं। तो इस टीम का कैप्टन मैंने बनाया है एन मैडेंसन को, ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है और अच्छी खासी बैटिंग कर सकते हैं और अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से कर सकते हैं। वही बात कर सकता हूँ डी ह्यूज के बारे में, जिसको मैंने, जिनको मैंने वाइस कैप्टन बनाया, ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है और अच्छी खासी बैटिंग कर सकते हैं और अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से बैटिंग कर सकते हैं। चलिए एक बार टीम प्रीव्यू करा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मैंने फिर से हैंड्सकॉम को लिया है, लेकिन यहाँ पे मैंने चार बल्लेबाजों को लिया है जो पिछले मैच में नहीं लिया, पिछले टीम में नहीं लिए थे। उसके बाद मेरे चार जो बल्लेबाज है वो कुछ इस तरह से, एन मैडिनसन को मैंने लिया है, डी ह्यूज को लिया है, और एम हैरिस को लिया है, जी जे एडवर्ड्स को लिया है। वही मेरे पास तीन ऑलराउंडर है, मॉजिक हेनरिक, सिन एवर्ट और बी डाउरिश। उसके बाद मैंने तीन गेंदबाज जो लिए हैं, एल हैचर को लिया है, नेथन लियान और जे पैटिंसन को लिया। तो काफ़ी अच्छी टीम है दोस्तों, ज़रूर आप इसे भी ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। वही अगर बात कर लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो मैंने इस टीम का कैप्टन बनाया है, इस टीम का कैप्टन बनाया है मैंने एन मैडिनसन को और वाइस कैप्टन डी ह्यूज को। दोनों के दोनों काफ़ी बढ़िया बैटिंग कर सकते हैं, काफ़ी अच्छे स्ट्राइक रेट से खेल सकते हैं और भरोसेमंद भी है। लेकिन अगर आप इन दोनों को नहीं करना चाहते तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप चेंज भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इन्हीं के साथ जाने वाला हूँ। काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों, ये भी ज़रूर आप इसे ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। मैं आप पर सौंपता हूँ कि आपको ये टीम किस लीग के लिए चूज़ करनी है, ग्रैंड या स्मॉल। तो ठीक है दोस्तों, इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, अगर आप इन तीनों टीमों में कुछ चेंजेस करना चाहते हैं या फिर आप कैप्टन और वाइस कैप्टन से भी सहमत नहीं है तो वो भी आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस नहीं कर मत कीजिएगा। काफ़ी अच्छी टीमें बनी है, सोच समझ कर बनाई है, रिस्क है अगर चेंजेस करेंगे तो। हालांकि अगर प्लेइंग इलेवन में कुछ भी बदलाव रहता है तो मैं ज़रूर टेलीग्राम पे डालने की कोशिश करूँगा, तो आप मेरे टेलीग्राम को भी ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। तो ठीक है दोस्तों, I hope आपको मेरा ये वीडियो और मेरा तीनों टीमें काफ़ी पसंद आई होगी। दोस्तों मैं एक और कॉम्बिनेशन ज़रूर आपको बताना चाहूँगा कैप्टन और वाइस कैप्टन का। तो अगर आप सीन एबॉट या हेनरिक्स में से किसी को कैप्टन, जैसे कि सीन एबॉट को कैप्टन और हेनरिक्स को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, या फिर हेनरिक्स को कैप्टन और सीन एबॉट को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। इस तरह से भी आप ज़रूर कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है यार तो फिर सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर बेल आइकॉन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करेंगे तो भी काफ़ी अच्छा होगा, आपको अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन मिलेंगे। आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।